दोस्तों, राजस्व विभाग ने ऑनलाइन ज़मीन की जानकारी चेक करने की सुविधा प्रदान की है। अब हम किसी भी ज़मीन, खेत या प्लाट के मालिक का नाम ऑनलाइन पता कर सकते हैं और जान सकते हैं कि इस ज़मीन का मालिक कौन है। लेकिन अधिकांश लोगों को इस महत्वपूर्ण सुविधा की जानकारी नहीं है, इसकी वजह से वह इस सुविधा का लाभ नहीं ले पाते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप सरल तरीके से बताएंगे कि आप ज़मीन किसके नाम से है ये कैसे पता कर सकते हैं। दोस्तों, हमारी ज़मीन के आसपास बहुत सारी अन्य ज़मीनें, प्लॉट या खेत होते हैं, लेकिन हम ज़्यादातर ज़मीन के मालिक का नाम नहीं जानते हैं। अगर किसी जगह हम प्लाट खरीद रहे हैं तब उसके मालिक का नाम जानना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि ज़मीन के सौदे में धोखेबाजी होने की संभावना ज़्यादा रहती है। अगर आप ज़मीन खरीदने से पहले ही उसके मालिक के बारे में जान लें तब ऐसी स्थिति से बचा जा सकता है। तो चलिए इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं कि आप घर बैठे कैसे ज़मीन के मालिक का नाम चेक कर सकते हैं। दोस्तों, सभी राज्यों ने भूलेख विवरण ऑनलाइन उपलब्ध करा दिया है, यानी आप जिस भी राज्य से हैं आप अपने राज्य के राजस्व विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर किसी भी ज़मीन के मालिक का नाम पता कर सकते हैं। यानी कि आप अपने प्रदेश की भू अभिलेख की ऑफिशियल वेब पोर्टल पर ज़मीन की जानकारी ऑनलाइन निकाल सकते हैं। तो चलिए उदाहरण के लिए हम आपको एक राज्य उत्तर प्रदेश का बताते हैं। Step one, U P bhulekh dot G O V dot in website को ओपन कीजिए। अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं और यूपी में किसी ज़मीन के मालिक का नाम जानना चाहते हैं तब सबसे पहले आप अपने मोबाइल या कंप्यूटर में वेब ब्राउज़र खोलकर U P bhulekh dot G O V dot in में जाइए। दोस्तों, इस वेबसाइट का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां पे क्लिक करके आप, आप डायरेक्ट इस साइट पर पहुंच सकते हैं। स्टेप टू, जब इस वेबसाइट का होम पेज खुल जाए दोस्तों तो नीचे आइए, इसमें नीचे लिखा होगा भूमि आधार अभिलेख खतौनी की नकल देखें। तो स्टेप टू में आपको यहाँ पहुँचना है। यहाँ पहुंचकर आप उस पर क्लिक करेंगे तो नीचे खुल जाएगा पेज अगला। अगली स्लाइड में दोस्तों जिस ज़मीन की जानकारी चाहते हैं वो ज़मीन किस जनपद, तहसील और ग्राम के अंतर्गत आती है उसे सेलेक्ट करना होगा। स्टेप थ्री, खसरा या गाटा संख्या द्वारा खोजें। अगले स्टेप में आपको ज़मीन किसके नाम पर है ये पता करने का अलग-अलग विकल्प दिखाई देगा। इसमें खसरा गाटा संख्या द्वारा खोजें विकल्प को सेलेक्ट कीजिए। अब जिस ज़मीन के मालिक का नाम जानना चाहते हैं उस ज़मीन का खसरा गाटा संख्या निर्धारित बॉक्स में भरिए और खोजें बटन को सेलेक्ट कीजिए। जब आप खोजें बटन को सेलेक्ट करके उस पर क्लिक करेंगे तो अगली स्लाइड खुलेगी जो स्टेप फोर है, खसरा गाटा संख्या को सेलेक्ट करना। खसरा गाटा संख्या टाइप करके खोजने पर उससे संबंधित सभी लिस्ट नीचे दिखाई देगा। इसमें उस खसरा गाटा संख्या को सेलेक्ट करें जिसके मालिक का नाम आप जानना चाहते हैं। सेलेक्ट करने के बाद उद्धरण देखें विकल्प को सेलेक्ट करें। Step five, captcha code verify कीजिए।
अगली स्क्रीन में आपको कैप्चा कोड वेरिफिकेशन आएगा। यहाँ दिए गए कैप्चा कोड को निर्धारित बॉक्स में भरकर कंटिन्यू बटन को सिलेक्ट कीजिए। अगला स्टेप सिक्स, ज़मीन के किसके नाम से है देखें। जैसे ही कैप्चा कोड भरकर सबमिट करेंगे, आपके द्वारा सेलेक्ट किए गए खसरा संख्या, गाटा संख्या का ज़मीन किसके नाम पर है ये दिखाई देगा। पूरा खतौनी खुलकर आ जाएगा। स्क्रीन पर खाता का विवरण खुलेगा, इसमें खातेदार का नाम लिखा हुआ होगा। इसके साथ ही खसरा संख्या और ज़मीन क्षेत्रफल भी लिखा होगा। इसमें कोई अगर आदेश दर्ज है तो वो भी इसमें लिखा हुआ होगा, यानी कि पूरी खतौनी का आपको विवरण यहाँ मिल जाएगा। इस तरह upbhulekh की ऑफिशियल वेबसाइट पर किसी भी ज़मीन के मालिक का नाम ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश के अलावा अन्य राज्य से हैं तब आप भी अपने राज्य की ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर पता कर सकते हैं कि ज़मीन किसके नाम पर है। तो दोस्तों ये थी जानकारी खसरा संख्या, गाटा संख्या डालकर ज़मीन किसके नाम से है पता करने की। अब हम आपको बताते हैं कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि किसी के नाम से उस गांव में कितनी ज़मीन है, ये आप कैसे पता कर सकते हैं। आपके पास गाटा संख्या भी नहीं है, खाता संख्या भी नहीं है, तब आप इस स्थिति में किसी के नाम से ज़मीन गांव में कितनी है ये कैसे पता कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों फिर से आपको उसी स्लाइड में जाना होगा जहां आप जनपद, तहसील और गांव सेलेक्ट किए थे। उसके बाद अगली स्लाइड जो खुली थी दोस्तों, उसमें आपको पहला ऑप्शन खसरा गाटा संख्या का था, दूसरा ऑप्शन खाता संख्या था, तीसरा ऑप्शन नाम के द्वारा खोजें। दोस्तों यहीं आप क्लिक करेंगे, नाम के द्वारा खोजें। अब नीचे बॉक्स में जिस नाम का आपको ज़मीन खोजना है उसके दो तीन अक्षर शुरू के या पूरा नाम डालकर खोजे बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो नीचे सभी नाम उस गांव के खुल के आ जाएंगे। आप नाम से उनके पिताजी का नाम मैच करते हुए उद्धरण खतौनी पर क्लिक करेंगे, अगला कैप्चर कोड डालेंगे, उसके बाद उनका पूरा ब्यौरा खुलकर आ जाएगा कि उनके नाम से गांव में कितनी ज़मीन है, कितने गाटे हैं, कुल क्षेत्रफल कितना है, या उनकी ज़मीन की बिक्री की स्थिति कुछ है तो उस पर आदेश लिखा हुआ होगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी नाम से ज़मीन कितनी है गांव में ये चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी गांव में ऑनलाइन ज़मीन कैसे चेक करें घर बैठे। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए।